नमस्कार उज्यान मैं हूँ आपके साथ इशी का यादव आप देख रहा है नियूस का 27 दिसंबर मंगलवार दोपर का बुलेटीन तो चलिए बढ़ते हैं आज की कुछ ताजा खबरों की और इस बुलेटीन की प्रायोजक है आरकेड डेवलोपर्स शानदार घर खरीदें अब अपने बजट में कानेपुरा रोड की पद्नावती अवेन्यों में मंगलवार को एक युवा अभिभाशक की नवन लाश मिलने से संसनी फैल गई अभिभाशक के सर पर पीछे की तरफ चोटके निशान है और कमरे में खुण ही खूण पहला है सोफे पर चाए के दो कप मिले हैं जो इस बात को पुकता करते हैं कि कमरे में अभिभाशक के साथ कोई और भी था अभिभाशक ने हाली में बार एसोसियेशन में उपाध्यक्षपत का चुनाव लड़ा था 45 साल के अभिभाशक जितेंदर सेंग गोंदिया पदमावती एवेन्यू में पत्नी और दो बच्चों के साथ रहते थे उनकी पत्नी और बच्चे परिवार के साथ तीर्थ यात्रा पर गए हुए है और वह घर पर अकीले थे मंगलवार को उनका शव कमरे में मिलने से संसनी फैल गई इस बात की जानकारी जब अभिभाशकों को मिली तो बड़ी संख्या में वह भी पदमावती एवेन्यू पहुच गए कमरे में पलंग पीटी और सोफे के बीच जमीन पर जितेंदर गोंदिया की लाश पड़ी मिली शव नग नवस्ता में था और सिर्पर पीछे की तरफ से खून फैला पड़ा है ऐसा लगता है कि सिर के पिछले हिस्से पर किसी ने प्रहार किया है कमरे में लखे सोफे के हत्ते पर चाय के दो काप और एक प्याली रखी है इससे ऐसा लगता है कि कमरे में उनके साथ कोई और भी था सूमबार के दोपार करीब दो बच के तीस मिनिट पर गोंदिया को पडोसियों ने घर के बाहर बैठा देखा था उसके बाद वह दिखाई नहीं दिये परीजरों ने मंगलवार को गोंदिया से संपर्ग करने की कोशिश की और जब उन्होंने फोन नहीं उठाया तो परोसियों को घर पता करने के लिए भीजा गया तब कमरे में गोंदिया की लाश मिली फिलाल चिमनगंज पुलस मौके पर पहुची और शेफ पीम के लिए स्पताल भीजा है पीम के बाद ही मौत के कारून का खुलासा हो सकेगा मौके पर FSL की टीम भी पहुची और साक्ष एकतर की है फिलाल मौत को संदिक्द मान कर जाच की जा रही है हत्या की आशंका भी जताई जा रही है कि मौत का कारण इसप्ष्ट नहीं हो पा रहा है कि उनको अटेक आया है या फिर उनको गिरने से चोट आई है क्योंकि उनके सिर्पे भी चोट है और बलड़ भी निकला हुआ है को चुकि बाड़ी पे भी उनके किसी प्रकार से कोई वस्तर नहीं है इसी लिए मामला संदुक्त भी लगता है और मृत्यू के जाश का कोई इस्वस्ट कारण अभी तक पता नहीं लगा है लेकिन पुलिस अपने जाश में यहां पर लगी है कि अभी प्रात्मिक जाश से तो किर रिशान देखा यह अभी फिरम के परवार के स्वामनात दर्सन करें गए इनके परवार वालों ने जैसे पून किया है तो अली ने कि इनके जब लोगों ने देखा तो जै रत्वस्था मिले आखी वाले कब्रे है इंदोर रूर के अर्पिता कॉलोनी में चाबी बनाने आए तो बदमाश एक जियोतिश के घर की आलमारी साफ कर गए वह सोनी और डायमन्ट की अंगूचियों से भड़ा बैग लेकर फरार हो गए इनकी कीमत 15 लाक रुपए आके गई है अर्पिता कॉलोनी के 122 नंबर मकान में जियोतिश प्रभात कुमार सोनी रहते हैं दो मंजिला मकान की नीचली मंजिल पर उन्होंने ऑफिस बना रखा है और यहीं हाल में अपने छोटे भाई प्रताप नारायन सोनी के साथ रहते हैं उनके भतीजे इंकम टेक्स इंस्पेक्टर मनोच कुमार सोनी और अर्विंद कुमार सोनी उपनी मंजिल पर परिवार के साथ रहते हैं सोमवार को मनोच सोनी ज्यूटी पर गए थी जबकि अर्विंद चिंतामन गणीश मंदिर इस बीच नीचली मंजिल पर उनके ताव प्रभात कुमार सोनी और पिता प्रताप सोनी ही थे इसी दोरान कॉलोनी में जुबलिकेट चाबी बनाने वाले को दो लोगों ने आवाज लगाई चुकि प्रभात कुमार के अलमारी के लॉक ठीक से काम नहीं कर रहे थे ऐसे में उन्होंने दोनों युवकों को घर में बुला लिया जीन्स, पैंट और सफेद शॉर्ट पहने चाबी वाले ने अलमारी को खोल कर देखा और चाबी बनानी शुरू की दोरान इनोंने अलमारी में रखा अंगूठियों का बैग गायब कर दिया बैग में सोने और डायमंड के 27 अंगूठिया थी और सोने के सिक्के थे इनका उप्योग प्रभाद सोनी पूजा में करते थे थोड़ी देर बाद चाबी बनाने वालों ने बिमारी का बहाना किया और घर से बाहर निकल गए उनके जाने के बाद जब प्रभाद सोनी ने आलमारी चेक की तो अंगूठियों से भरा बैग नहीं था भतीजे मनोठ सोनी ने बताया कि करीब 12-15 लाक रुपए कीमत की अंगूठिया और सोने के सिक्के बैग में थी अभी आलमारी के अन्य लॉकर बंध है उनके खुलने के बाद पूरी चोरी का पता चलेगा नाना खेडा थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई गई है इस संबंध में भतीजे अर्विंद सोनी ने बताया कल दोपर में 20-30 बज़े के असपास दो लोग बार आवाज लगार आएके चालू करवाने के लिए तो मैं गर पे नहीं दाचिंता मन गया हुआ था इसके बाद फिर इस अलमारी के कुछ लोकर में चावियों में थोड़ी गड़ बढ़ है इसके लिए उन्होंने उसको बोला ठीक करने के लिए तो उन लोगोंने लौकर ठीक करने के बहाने उसमें से पर्स वगयरा निकालके वो तबीत खराब करने का बहाना हुआ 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 कि मुझे खासी आ रही है ऐसा वेसा पानी भी क्या आते हैं तो दोनों एक के पीछे पाक्ष, विद्यापर्मम, बलम, UPSC, MPPSC, NDA, CDS, SCC, बैंकिंग एवं व्यापम, आखिर क्यों है हम बेटर? मुख्य परिक्षा के लिए प्रति दिन उत्तर लेखन अभ्यास, प्री, मेंस, इंटर्व्यू, चार दिन डेमो क्लासिस, AC क्लास्रूम उत्तम फर्नीचर के साथ, चार घंटी प्रति दिन कक्षाएं, साप्ताहिक टेस्ट टॉपिक के अनुसार, विशे विशे शग्योद्व नियमित सेमिनार, हर विशे का अध्यन, विशे विशे शग्योद्वारा, गुनवत्ता सिक्षा वो भी कम फीस में, नामी प्रकाशकों के मुफ्त नोट्स रिकॉर्डट कक्षाएं, अंग्रेजी माध्यम के विध्यार्टियों के लिए प्रतक कक्षाएं, समसामई के आइब्रेरी, SSB इंटर्व्यू, स्पोकन इंग्लेश, ग्रुप डिसकुशन के लिए सतत अभ्यास, आपकारी SSC, पटवारी बैंकिंग, विशेश बैच प्रारम, हमारा पता, फ्यूचर विजन कॉलेज के उपर, युनिवर्सिती रोड, उजेन, मधिप्रदेश, समाजनों ने धूमधाम से मनाई, शीरिसागर शेत्र से समाजनों ने जुलूस निकाला, जो शहर के प्रमुक मार्गों से निकला, जुलूस में संभाग भर के समाजन शामिल थे जुलूस को भव्य रूप देने के लिए बैंट, घोड़े और उट भी शामिल थे, घोड़ों को नाज भी इस दोरान जगह जगह हुआ, सजे धजे उट और घोड़ों ने चल समारों को भव्य रंगत दे रखी थी बैंट के धुन पर पगड़ी, बांध, खंगार, पुरुष और पारंपरिक ड्रेस में बड़ी संख्या में महिलाए भी जुलूस में शामिल हुई जुलूस जिस भी मार्ग से गुज्रा, वहां के सड़क फूलों से पड़ गई, जगह जगह मंच बना कर लोग स्वागत करते नज़र आए जुलूस में शामिल समाच के प्रमुक जनों का साफा बांध कर अभी नंदन किया गया बुद्वारिया, पटेल लगर होते हुए चल समारो खाक चौक पहुचा, चल समारो में उजैन, नागदार, रतलाम, मनसौर, देवास, नीमच, इंदोर, धार के समाच जन बड़ी संख्या में शामिल हुए चल समारो आयोजित करने वाली युवा समीती के अध्यक्ष राजो ठाकुर ने बताया चतरी खंगार समाच का महराजा खेश सिंग खंगार जेनती का ये प्रिथम उज्जन में चल समारो है यहाँ आयोजित युवा समीती चतरी खंगार समाच द्वारा किया जा रहा है माराजा खेश सिंग घंगार जेनती पेर, हर जिले में माराजा की जेनती बनाई जाती है, उसी उपलक्ष में युवा समीती उज्जेन में बनाई जा रही है। को नई खेडी और अंबोधिया के बीच अग्यात वाहा ने चकर मार दी, हाथसे में युवकी मौके पर ही मौध हो गई। को देम गाओं और यह घटना नई खेडी और पेट्रोलफम जो पड़ता है बीच में नई खेडी पेट्रोलफम उसके बीच में गटना होई है, रातरी साड़े आड़ बजे, यह सुरेश परियार उज्जन आया था, किसी काम से और फिर घर के लिए लोट रहा था, और सुरेश के परिवार में पतनी, एक बच्ची और दो छोटे भाई है, फिलाल पुलिस ने मर्ग कायम किया है, जाच की जा रही है तेरा मेरा रेस्टोरेंड कैफे, प्राइम लोकेशन पर थ्री इन वन सल्यूशन, शांदार फैमिली रेस्टोरेंट, रूफ टॉप कैफे, होटल जहां है, एसी सिंगल बेड और डबल बेड डिलेक्स रूम्स, खास ओकेजिन्स के लिए, 3D साउंड, DJ लाइट्स और जोबी एरिया और फ्री वाइफाई भी है उपलब्त, हमारा पता, 13 बिटा चार अलक नंदा नगर कॉस्मोस मॉल के पीछे इंदारोड उज्जे, संपरकरे 789-734-0664 या 7566-801224 या 93-4044-7277 बढ़नगर के बड़ी हवेली शेत्र के निवासी एक कारोबारी की मौत हो बें, वह 16 दिसम्मर को सड़क हाथ से में घायल हुआ था और उसका उपचार चल रहा था बड़ी हवेली का रहने वाला 40 साल का पंकच शर्मा पिता शांतिलाल शर्मा की बाईक को अग्यात वाहन ने टकर मार दी थी गंबीर घायल पंकच का उपचार उज्जेन के आरडी गारी मैडिकल कॉलेज में चल रहा था सुमवार की शाम पंकच शर्मा का निधन हो गया पंकच शर्मा के मित्र मिलन सोनी ने हाथ से के बारे में बताया पंकच के परिवार में मा और पतनी है पुलिस ने मर्ग कायम कर जाच शुरू की है तो आपने देखा हमारा आज का बुलेटीन या आपको कैसा लगा इसका फीट बैक हमें हमारे कमेंट सेक्शन के जरी जरूर दीजेगा कल पिर मुलाकात होगी इसी समय ने बुलेटीन के साथ तब तक के लिए समश्कार